एक डिटेक्टिव को एक आदमी को चीट करते हुए पकड़ने का काम मिलता है ये काम वो जब करने के लिए गया तो उसे हायर करने वाली और जिसे उसे पकड़ना था इन सब की डेट बोड़िज उसे मिली अब इसके पीछे कौन था ये आज के हमारे मुवी दस सेंट में हम देखेंगे ये एक बहुत यह चीजी सस्पेंस और मिस्ट्री मुवी है विशान तक जरूर देखेगा इसके ट्विस्ट भी आपको बहुत पसंद आएंगे अब आपको वीडियो अच्छा रखता है तो प्लीज लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा बिना किसी तरीके एक्स्पेंस स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमारा मेन गारेक्टर कैंग हमसे इंट्रोड्यूस होता है कैंग पहले एक डिटेक्टिव था पर उस पर इलजाम लगा कि अपनी सुपीरियर की वाइफ के साथ इंटिमेट हुआ है इस इंक्वाइरी की वज़े से उसे दो साल के लिए सस्पेंट कर दिया गया था इस टाइम में कैंग ने अपनी डिटेक्टिव एजनसी खोली है अगर किसी को लगता है कि उनका पार्टनर उन पर चीट कर रहा है और उन्हें उन्हें पकड़ना है तो इस सब लोग कैंग के पास आते है कैंग का एक उसूल है कभी भी किसी पर भी चीट नहीं करना चाहिए जब उस पर इलजाम लगा तो उसने स्टिकली कहा था कि वे इन ऐसा कुछ भी नहीं किया वो सिर्फ गलत कंडिशन में दिख गया था इस अलजाम की वज़े से उसकी वाइब भी उसे छोड़ कर चली कही है इस सीन में कैंग के पास कुछ क्लाइंट्स आये थे तो उनक्यों हेल्प कर देता है कैंग को अपने काम में जी पॉंग हेल्प करता है जी पॉंग पहले एक्सकॉन हुआ करता था फिर कैंग नहीं उसे हायर कर लिया जी पॉंग दिखने में कि उसकी हरकते थोड़ी सी डम लख सकती है और बहुत ही जादा स्मार्ट होता है जितने भी कैसेस इन्होंने सॉल किये थे इसके सारी एविडन्स उन्होंने अपने ओफिस में रखे है जी पॉंग ने कैंग को याद दिलाया एक बहुत यी ब्यूटिफुल सी लड़की के साथ आपकी अपॉइंट्मेंट है इसके लिए कैंग भी एक्साइड़ था यह रड़की आई और उसका नाम था सुजीन सुजीन कहती है मेरा हस्बन मुझ पर चीट करा है उसे मुझे रंगे हाथ पकड़ना है यह सब उसे करना तो था पर ज़्यादा और शूर नहीं थी कैंग उसे कहता है क्या तुम्हें लगता है तो उसे डारेक्ली जेल जाना पड़ता है यही सजा दिलाने के लिए सुजीन के हस्बन की वो वीडियो टेप लेकर आएंगे जिसे सब कुछ प्रूव हो जाएगा इसके बाद नेक सीन में कैंग अपनी वाइफ यंग से मिला यहीं उसे फिर से डिवॉस पेपर देती है वो बहुत दिनों से ट्राय कर रही है पर कैंग इन पेपरस पर साइन ही नहीं करता वो उसे फिर से कन्विन्स करने की कोशिश करता है कि मैंने तुम पर चीट नहीं किया पर यहीं इस बात को नहीं मानती है इसके बाद रात में क्यांग सुजिन की हजबन को पकड़ने के लिए एक मौटल में पहुचा मौटल में उसे एक कपल ने देखा था उसने सुजिन की हजबन का डोर नौक किया और कहा कि मैं गलत रूमें पहुच चुका हूँ ओपलोजाइस करकर वहाँ से चला जाता है वो सिर्फ कन्फरम कर रहा था कि सुजिन का हजबन किसी और लड़की के साथ है साइड के रूम में सुजिन थी तो उससे मिला सुजिन कन्फियूस हो गई थी और वो नहीं चाहती थी कि उसका हजबन कोई भी ट्रवल में आए वो रोने लग गई कहती है मैं बहुत हर्ट हूँ वो ड्रिंक कर रही थी तो कैंग को भी ओफर करती है वो रो रही थी हर्ट थी इसलिए कैंग भी उससे सहारा देता है वो उससे किस कर ले थी इसके बाद रात में कैंग उठा और अपनी गल्ती उसने रियलाइस कि वो कभी भी ऐसी कोई भी चीज नहीं करता उसने लाइट आउन किये तो देखा कि सुजीन की डेथ हो चुकी है वो बहुत ही जादा डर गया इसके बाद वो सुजीन के हस्बन की रूम में गया वहाँ देखा तो वहाँ उसकी भी डेट बॉड़ी पड़ी हुई थी उसके पीचे से एक लड़की आई यह लड़की भी डेट बॉड़ी देखकर बहुत डर गई थी कैंग उसे पुछता है तुम कौन हो वो कहती कि मेरा नाम सुजीन है और है मेरा हस्बन कैंग यह सुनकर सप्राइस्ट हो गया उसने उसका आईडी चेक किया तो सबको सही था अब यह बहुत ज़्यादा कनफ्यूज हो जाता है कुछ बें फिगर आउट नहीं कर पाता सुजीन कहती कि मैं शावर में थी यहाई तो डारेकली डेट बॉड़ी देखिए कैंग कहता है कि अब हमें डरना नहीं है यहाँ पर हम दोनों अंजान से होटेल में है हमारे साथ दो डेट बॉड़ीज है अगर किसी को इसके बारे में पता चला तो सब लोग हम पर इशक लेंगे कैंग जल्दी से गया और होटेल की रेकॉर्डिंग्स चेक की किलर ये रेकॉर्डिंग भी लेकर गया था अब कैंग डिसाइड करता है इस सब सिच्वेशन को हैंडल कर लेगा उसने जीपों को कौर लगाया यहाँ का पूरा क्राइम सिन उन्होंने साफ कर दिया एक रिमोट सी जगा पर जाकर यह बोडिगाड कराते है यह सब हो जाने के बाद कैंग को बहुत सारे सवाल थे उसके पास जो आई थी वो सुजिन कौन थी सुजिन का आइडियो उसके पास था तो डारेक लिए उसकी घर बर वो पहुच जाता है वो घर में सुजिन के उसके बॉइफरेंड के साथ फोटोस देखता है उसने सब ड्रॉज वगरा चेक किये तो नोटिस करता है सुजिन के पास कैंग की सब कुछ हिस्ट्री थी उसे जान भुच कर उसने चूस किया था इसे वो और भी जादा कन्फियूस्ट हो गया एक्चुल जो जिन्दा सुजिन है उसे कैंग कहता है सब कुछ नॉर्मल चलने तो एक वीक हो जाने के बाद अपने हस्बन को मिसिंग रिपोर्ट कर देना सुजिन बहुत ही डर गई थी उसे लगता है उसे सब कुछ पुलिस को बता देना है उसने फिरो ने कॉल कर दिया पुलिस आते हैं और सुजिन से क्वेशन पूषते है सुजिन कहती है कि बिजनेस टीप पर गया हुआ था पुलिस को लगा किव किसी और लड़गी के साथ गया होगा वो इस बात को seriously ले नहीं रहे थे सुजिन उसे सब कुछ बताने वाली थी तब ही क्यांग वहाँ पहुँच गया क्यांग के दो साल complete हो चुके है अब वो duty पर आ सकता है वो यही reason दूसरे पुलीस को भी देता है यांग ने सुजिन को कुछ भी बताने से रोक लिया यांग ने सुजिन के husband की गारी ठिकाने लगाने का काम यह जीपॉंग को दिया था जीपॉंग को यह गारी अच्छी लगी थी तो सिर्फ उसने वह गारी छुपा दि ये अब डारेक्ली पुलिस को मिल चुकी है सुजीन को जब ये पता चला तो सब कुछ सच सच बदाने के लिए पुलिस टेशन आ गए वो कुछ बदा पाए इससे पहले कैंग ने उसे रोक लिया उसने का रियल किलर को मैं ढोन लोंगा सिर्फ मुझे थोड़ा सा वक्त दो वो पुलिस टेशन में आही चुकी थी तो फिर से पुलिस उससे क्वेशन करते है इस बार हो गहती है ये शायद मेरे हस्बन का किसी से चक्कर चल रहा था मैंने उसे फोन पर बात करते हुए देखा था कैंग की वाइव यंग ये भी एक पुलिस ओफिसर ही है उसने कैंग और सुजीन को एक साथ बात करते देखा उसे लगता है इनके बीच कुछ ना कुछ तो है सुजीन जब चली गए तो यंग कैंग से कहती है इसका सेंट बहुत ही सिड़क्टिव है हजबन मिसिंग होने के बाद भी इसके पास परफियूम लगाने का टाइम है कुछ ना कुछ तो जरूर गड़वड है पुलिस ने सुजीन के हजबन के सब कॉल रिकॉर्स निकलवाए उन्हें पता चला कि सुजीन के अलावा इसके और लड़की से बात करता था उसका नाम भी सुजीन ही था इसकी इन्वेस्टिकेशन करने के लिए एक डिडेक्टियो इसका नाम हान एक एंग को लेकर डेड़ सुजीन के घर पर चला जाता है डेड़ सुजीन या अपने बॉइफ्रेंट के साथ रहा करती थी उन्हें उसके बारे में उसे पूछा तो बॉइफ्रेंट कहता है एक मेना हो गया वो घर से चली जा चुकी है मैं उसका जीम ट्रेनर हुआ करता था हम रिलेशन्शिप में आये पर वो सैटिस्वाइड नहीं थे उसने फिर एक अमीर आदमी को बकड लिया उसका प्लान था कि उससे बहुत सारे पैसे लेगी और इस कंट्री से भाग जाएगी इसके बाद नेकसिन में हम देखते है कैंग रियल सुजीन के घर बर आया हुआ था वो घर पर नहीं थी तो उसकी मेर से वो बात करता है उसने उसे बहुत सारे पैसे ओफर किये तो गहती है सुजीन को उसका हस्बन बहुत मारा करता था को इस टाइम पहले उसने पुलिस को भी बुलवाय था अब कैंग को शक जाता है कि शायद सुजीन इस सब में involved है अब कैंग सुजीन से मिलने के लिए गया वो जिम में थी उसकी बॉड़ी पर उसने नोटिस किया कि बहुत सारे मार्क्स है यह उसे कहता है तुम्हारा हस्बन तुम्हें मारा करता था उसके पास बहुत सारे पैसे थे इसी वज़े से शायद तुमने उसे शादी की थी अगर तुम उसे नहीं मार डालती तो एक दिन वो तुम्हें मार डालता यह मर्डर तुमने ही किया है सुजीन इस बात पर बहुत गुसा हो के कहती है कि यहाँ से चले जाओ और वापस फिर से कभी मता ना रात में कैंक सुजीन पर नज़र अग रहा था सुजीन उसके सामने न्यूड होकर बात लेने के लिए चली जाती है उसे कॉल करती है पुछती है क्या तुमें लोगों पर नज़र रखने में मज़ा आता है अंदर आ जाओ मुझे तुमसे कुछ बात करनी है सुजीन उसे कहती है मेरा फर्स्ट हजबन उससे बहुत प्यार करता था अगर मैं किसे से बात भी करो तो भी वो जेलिस हो जाता था उसे मारने भी लग गया था इन सबसे उतंग आ गए उसे छोड़ दिया मनेक्स हजबन से जब उसने शादी की तो उसका बहुत खैल रखता था पर एक दिन सुजीन को बदा चला कि उस पर चीट करा है उसने उसे कंफरेंट किया तो इस बात से उसका हजबन बहुत ज़्यादा गुसा हो गया इस हजबन ने भी उसे बहुत मारा था वो रोने लग जाती है कैंग से कहती है कि वो जैसा भी था वो उसे बहुत प्यार करती थी वो उसके जाने के बाद वो उसे मिस्स करती हो मैं कभी भी उसे मार नहीं सकती है अगली दिन कैंग अपनी वाइफ के साथ था उसे फिर से मनाने की कोशिश करता है रचनक से उसे सुजीन का कॉल आ गया वो कहती है मेरा आफटरनून से कोई पीछा कर रहा है वो जल्दी से उसके घर पर पहुच जाता है वो उसने दिखा कोई सुजीन पर नज़ा रख रहा था कैंग उसके पीछे भागा उसे पकड़ लिया इन दोनों में फाइट होती है पर फिर भी वो आदमी यहां से भाग जाता है इस फाइट में कैंग भेहोश हो गया था तो सुजीन उसका खैल रख दिया उसे होश आया तो कहता है कि यह सब चीज़े बहुत ही स्टेंज है तुमारा जो सेंट है यही सेंट डेड सुजीन का भी था यह करीब आ गये थे सुजीन उसे किस करने वाली थी तब है उसे कॉल आ गया पुलिस को सुजीन का हजबन और दूसरी सुजीने दोनों मिल चुके है पुलिस को इनकी डेड वाड़ी को लेकर एक अनानोमस टिप मिली थे कैंग और सुजीन चब एक साथ थे तो कहता है डेड वाड़ी इसके बारे में सिफ तीन लोग को पता था मुझे जी पॉंग और तुम्हे उसे लगता है कि सुजीन ने ये सब किया है उसने बूचा कि अब तुम्हारा निक्स प्लान क्या है सुजीन ने सुनकर गाड़ी से निकल गई कैंग उसके पीचे पीचे आया कहती है मैंने कुछ भी नहीं किया वो रोने लग गई थी ये दुनों करीब आ गए और किस कर लिया डेर सुजीन कैंग से मिलने उसके आफिस आई थी यहाँ के कॉल रेकॉर्ड से पुलिस को इस आफिस के बारे में पता चल गया कैंग को भी पता चल जाता है सब लोग वहाँ रेट डालने के लिए जा रहे है उसने जल्दी से जीपॉंग को कॉल किया और कहा कि सब कुछ वहाँ का साफ कर दो इनके पास टाइम बहुत ही कम था पुलिस के साथ कैंग भी वहाँ पहुश गया वो डर रहा था इसायद पुलिस को सब कुछ मिल जाए पर जीपॉंग ने सब कुछ साफ कर दिया है इस ओफिस से पुलिस को पता चला इसमें जीपॉंग इन्वाल है सब लोग उसे ढोडने लग जाते है डिरेक्ट्टु हान को लगता है जीपॉंग अकेला इस सब चीज़े नहीं कर सकता इसमें और कोई इन्वाल्ड है इसके पास सुजिन के हजबन का फ्यूनरल था इस पर कैंग भी आया कैंग और सुजिन ये अकेले ग्रूम में मिलते है यहाँ पर एक दुसरे को किस करने लग गए कैंग अपने आपको कंट्रोल नहीं कर पाया उस सुजिन के साथ इंटिमेट होने वाला था तब ही अपना रिफलेक्शन उसने एक मिरर में देखा उसने रियलाइज किया कि सब कुछ गलत है वो कभी भी अपनी वाइफ पर चीट नहीं कर सकता अगले दिन स्टेशन में कैंग की वाइफ ने उससे बुल वाया वो गहती है यह सुजिन के कॉल रेकॉर्स है जिस दिन उसका मर्डर हुआ उस दिन तुमसे बात करना है बहुत ही स्टेंज है कैंग कहता है यह बात जरा बड़ी है इससे कुछ भी कंक्लूजन मत निकालो यहाँ पुलिस स्टेशन में हम देखते है एक कबल आया हुआ था वही कबल है जिन्होंने कैंग को मॉटेल में देखा है कबल में इसे आदमी कैंग को पहचान लेता है वो कहता है कि मैंने तो इससे ही देखा था कैंग बहुती डर गया कैंग उसके पास जाकर उससे थंकाता है कहता है कि मैं एक पुलिस ओविसर हो तुम वहाँ मुझे कैसे देख सकते हो वो आदमी भी डर कर अपना स्टेटमेंट चेंज कर लेता है कैंग के फ्रेंड को पता चल गया कुछ न कुछ तो गड़बड है फिर रात में उसे डीनर पर पुछता है तुम में और सुजिन में चल कह रहा है कैंग कुछ भी नहीं बोलता तो उसका फ्रेंड कहता है इससे तुम बहुत बड़े टरबल में आ सकते हो पुली स्टेशन में कैंग के खिलाफ सबूत देने के लिए एक डिलूरी मैन आया हुआ था कैंग उसे पहली पकड लेता है पूछता है तुम्हें किसने देने के लिए कहा उसने कहा एक बहुत ही अट्रेक्टियू लड़की थी उसका सेंट बहुत ही ब्यूटिफूल था कैंग अब 100% शूर था कि सुजिन उसे फसाना चाहती है उसके पास आया और कहा कि तुमने ही उसे मारा है सब कुछ मुझे सच-सच बताओ सुजिन ने कहा मेरा हस्बन बहुत ही आजीब था वो चाहता था कि जब वो किसी और के साथ इंटिमेट हो तो मैं उन दोनों को देखू मैंने इसा नहीं किया दिन उसने मुझे पान कर जबरदस्ति उसे देखने के लिए मजबूर किया था जिस रात उसकी डेथ हुई तो इस सब के लिए मैं मान गई थी इसलिए हम सब होटेल पर थे कैंक कहता है कि अब सब कुछ खतम हो चुका है वो उसे कफ करता है और सुजिन कहती है तुम भी वहा थे मैं पुलिस को बता दूँगी कि तुम ने दुसरी सुजिन को और मेरे हस्बन को मार डाला तुम दूसरी सुजिन के साथ इंटिमेट हुए थे तो पुलिस की रिपोर्ट से ये भी साबित हो जाएगा सुजिन फिर से कहती है कि मैंने मेरे हस्बन को नहीं मारा अब कैंक को चुछ कर भी नहीं सकता कैंक को राद में पुलिस टेशन से कॉल आया उसे पता चला सुजिन के बॉड़ी पर जीम ट्रेनर जो पाउडर यूज करते है वो पाया गया है कैंक का शब डेड़ सुजिन के बॉइफ्रेंड पर जाता है कैंक ने फिर उसके सब कुछ का रेकॉर्ड से करा निकलवाए उसे पता चला डेड़ सुजिन का बॉइफ्रेंड उस रात इसी एरिया में था यानि कि वही असली किलर है नेकसिन में बुली स्टेशन में था उसके फ्रेंड हान को पता जल गया था कि जीपॉंग और कैंग ये दोना एक साथ काम करते है उसे अरेस्ट करने की कोशिश करता है वहाँ से भाग जाता है कैंग को भागने में शिपॉंग ने हेल्प की रात में कैंग डेड़ सुजिन के बॉइफ्रेंड को पकड़ने की लिए गया इसके पैरलल में हम देखते है कि रियल सुजिन ये पुली स्टेशन में आच चुकी है वोने बताती है ये डेड़ सुजिन मेरे हजबन को ब्लैकमेल कर रही थी उसने कैंग को भी अपने प्लाइन में शामिल किया था डेड़ सुजिन का काम हो गया तो उसके बाद वो कैंग को भी blackmail करने लग गए इसके बाद कैंग ने उसे और मेरे हजबन को दोनों को मार डाला मैं खुद इसकी witness हूँ मैंने कैंग को मेरे हजबन को मारता हुआ देखा था मैंने पुलिस को कुछ भी नहीं कहा क्योंकि क्यांग उसके बाद मुझे blackmail करने लग गया मेरी हस्बन की property में उसे 30% चाहिए थे अब सब पुलिस को लगता है क्यांग 100% culprit है इसे के parallel में क्यांग ने dead sujin के boyfriend को पकड़ लिया है इन दोनों में fight होती है क्यांग उसे बोचता है तुमने इस सब किया क्यों dead sujin मेरे पास क्यों आई थे वो कहता है इन सब के पीछे actual sujin ही है उसे पदा चल गया था कि उसके husband का और मेरी girlfriend का affair चल रहा है वो फिर मेरे पास आए उसने कहा कि उसकी property के 30% मुझे दे देगी इसके बदले में मैंने उसके husband और मेरी girlfriend को मार डाला sujin नहीं मेरी girlfriend को तुमारे पास भीजा था कैंग सप्राइस था इस sujin उसे क्यों frame करना चाहती थी इसी confrontation में फिर से boyfriend कैंग को मारने लग जाता है वो उसे मार ही डालता पर तबी यहाँ पर young बोच गई वो डेड़ sujin के boyfriend को मार डालती है कैंग और young यह police station में आये सब को समझाने की कोशिश की पर कोई भी माना नहीं sujin कैंग के खिलाफ एक witness बन चुकी थी अब कैंग की help कोई भी नहीं कर सकता कैंग handcuffed था उसे मिलने के लिए young आई उसे कहता है मुझे सिर्फ थोड़ा सा time दो मैं सब को सही कर दूँगा young को भी लगता है कि कैंग innocent है वो उसके cups खोल देती है कैंग अपने superior को gun लगा कर वहाँ से भाग जाता है वो directly sujin के पास आया इसी के parallel में sujin ने उस रात की hotel की recording यह young को भीज दी थी इसे प्रूव हो जाता है कि कैंग innocent है इसमें साफ साफ दिख रहा था कि sujin के dead boyfriend ने ही सब को मारा है कैंग अब sujin से तो मिला पर उसने उसे जाने दिया थोड़ी दर में बुलिस भी वहाँ पोच गय अब कैंग पर कोई भी चार्ज नहीं लगेगा पर हान पूछता है कि तुमने sujin को जाने क्यों दिया कैंग ने कहा कि वो already चली जा चुकी थी हान को मालूम था कि वो कुछ ना कुछ तो चिपा रहा है वो इमें कैंग जब sujin से मिला तो क्या हुआ था या पता चलेगा sujin उसे बता देती है ये recording मैंने तुमारी wife को भीज दी है अब तुम पर कोई भी शक नहीं करेगा कैंग ने उसे पूछा तुमने मुझे क्यों चूस किया वो खहती है already तुमें तुमारी wife पर cheat करने के लिए suspect कर दिया गया था सब लोग तुम पर ही शक करते मेरे plan के लिए तुम बहुत ही important थे तुमने crime scene को सही से साफ कर दिया था जैसा हो चाती थी सब कुछ वैसा ही हुआ वो finally कहती है मुझे अभ यहाँ से जाने दो अगर मैं पकड़ी गई तुम भी trouble में आ सकते हो इसके बाद कैंग ने उसे जाने दिया कैंग under suspicion ही था उस वर कोई भी charge नहीं लगे पर फिर भी उसे jail में थोड़ा सा जाना पड़ा था वो जब jail से वापस आता है तो उसकी wife उसका wait कर रही थी सुजिन ने यंग को बता दिया है कि वो कवे भी उसके साथ intimate नहीं हुई कैंग की wife को जो भी लगा था यह सब उसकी misunderstanding थी उसे सब चीजों के लिए माफ कर देती है अब movie में थोड़ा सा time गुज़र चुका है कैंग का अब एक बहुती successful office है अब बहुत दिनों बाद उसके बास एक client आए गहती है मेरा नाम सुजीन है उसने उसे box दिया इस box में कैंग ने देखा तो एक ticket और एक phone था उसे call आया और इस सुजीन का था वो गहती है मैंने तुम्हारे साथ जो भी किया इस सब के लिए मैं sorry हूँ कैंग उसे बोच्छता है तुम अगर चाहती तुम मुझे frame कर सकती थी तुमने मुझे जाने क्यों दिया वो गहती है जो भी आदमी मुझे life में मिले सब कुछ बहुत ही घटिया थे मेरा actual में खयाल सिर्फ तुमने रखा था मुझे जब भी तुम्हारी जरुद होती थी तुम आज आते थे अब सुजिन के पास बहुत सारे पैसे है तो कहती है अगर तुम चाहो तुम मेरे साथ आकर रह सकते हो उसे मिलने के लिए ही उसने flight का ticket भीज दिया है क्यांग गयता है यह मेरी family है उसका rule है कभी भी वो cheat नहीं करता वोब अपनी life से खुश था इसे moment पर यह movie एंड हो जाती है अगरे मिस्ट्री आपको पसन आए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी movies लेकर आत रहता हो तो प्लीज चानलों को सब्सक्राइब कर दीजे बेल नोट्विशन आइकों दबने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक ने movie के साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आपका ख्याल रखे